best laptop for heavy softwares के लिए in 2021 में अगर आप laptop searcher कर रहे हो अगर आपने कोई भी heavy software यूज़ करना है आपके लिए मैं laptop बताऊंगा तो सीधी बात करते है number 4 की number 4 की बात करते है लेकि number 4 की बात करने से पहले मैं आपको बता देना चाता हूँ भी मैं आपको जितने भी laptop बताऊंगा वो वीडियो एक्टिंग के लिए बैस्ट होने वाले अगर आपने फूर के भी ट्राइग करना है आप कर सकते हो अगर आपने गीमिंग करने है हाई ग्राफिक पी अगर आप गीमिंग करना जाते हो आप नॉमली इजली कर सकोगे प्लस भी अगर आपको ऑफिस वर्क के लिए चाहिए स्टुड़न्टों पढ़ते हो पढ़ते हो आपके लिभी बैस दिल होने वाली अगर आपने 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 आपके लिए बहुत प्लस अपने चाहिनेधे अफ़िक फिर डेटर काम केंड है प्रोग्रमिंग करने निक्याइज गर अगर आपने कोई भी सफट्वे यूज घूस करना आप इसली नम्र्म कर सकोगे तो बात करते हैं सीदा नॉर्बiszों कि gli Ke horn को अगर इस लैप्टाप की बात करो सबसे पहले में आपको बता देना चाहता हूं कि इनकी बिल्ड क्वाल्टी प्लस इसका डिजाइन वह बहुत ज्यादा इसको सूड करता है प्लस एम मैं ब्रेंड है प्लस अगर आपका को काम ऐसा कि आपको की बूर्ड पे ज्यादा काम करन आपके लिए बहुत अगड़ा होने वाले वाले विकर्ज आपको ट्रैक पैड एंड टच पैड यह हूँ है वह बहुत सही मिल जाता है प्लस इसके डिस्प्ले क्वाल्टी बहुत अगड़ी है आपको एच्टी प्लस वेब कैमरा साथ में फ्री आफ कोस्त देखने को मिले अगरेशन के साथ देखने को मिल गां तो स्पैसिविकेशन के अकॉर्णि देखा जहें लैप्टॉप पूरा लोड़ देखती को मिल जाता है मैं आपको में श्पैसिविकेशन बता दिता हूं थोड़ी सी दीपट बात कर लेते हैं वाई तो यह डिस्प्ले की बातों को फ आपको 10 hours का battery backup provide कर देता है price की बकरों को 51,000 के budget में MI notebook horizon देखनी को मिल जाता है तो यहार main specification मैंने आपको बता दिया MI notebook horizon के अभी मैं इसके minus point की भी बात कर लेता हूँ so that's why मैं इसको number 4 पर रखा इसका minus point सिर्फ यह देखनी को मिलता है कि आपको 8GB RAM तो मिल जाते है लेकिन आपको upgrade करने का option नहीं मिलता so that's why मैं इसको number 4 पर रखा तो आप इस चीज को दियान में रखना कि आपको RAM upgrade करने का option नहीं मिलता जो कि सच में एक minus point आजाता है तो आप देख लेना अगर आपको यह laptop जो है वो सही लगता है आप उसके और जा सकते हो अगर आपकी कोई requirement है कि आप भी आगे बात करते हैं number 3 की number 3 की बात करूं number 3 पर यार मैंने रखा इस इस पायर 5 को सबसे पहले मैं आपको बता देना चाहता हूं अगर आपको पचास अजार से कम है तो यह laptop आपको 45,000 के बचल में मिल जाता है 45,000 के बचल में आपको specification पूरे loaded मिल जाते हैं बहुत अगड़े specification हैं मैं आपको बताते हैं तो हम सीधी बात करते हैं specification की तो यह display की बातों को 14 इंच 4D plus display मिल जाती है जो की आई-प्रेस पैनल डिस्प्ले है प्रोसेसर की बातों को i5 10th generation के साथ मिलता है storage की बात करूं आपको 8GB RAM मिल जाते है HDD के साथ HDD की speed बहुत slow होती है ठीक है अगर आप 2GB या 3GB की file transfer करते हो ना तो उसको यार आदा गंटा 40 मिन ऐसे लगते है लेकिन SSD में आपको यह चीज़ी नहीं देखने को मिलेगी जो की सच में SSD ही लेनी चाहिए अगर आप data ज्यादा ट्रांसफर करते हो ग्राफिक काड़ की बात करूं आपको नवीड यह G4 MX350 देखने को मिलेगा उप्रेणी सेस्टों की बातों को विंटो 10 मिल जाती है बैंटरी लाफ की बात करूं आपको 8 hours का बैंटरी लाफ परवाइड कर देता है प्राइस की बातों को 45 अंच लेके 51,000 के budget में Acer Aspire 5 यह specification के साथ देखने को मिल जाएगा तो यह मैंने आपको बता दिये Acer Aspire 5 के भी अगर मैं specification के according देखा जो तो बहुत ज्यादा सही है बही आपको 45 अंच के budget से लेके 50,000 के budget तक यह laptop देखने को मिल जाते है तो बही अगर आपने office बर के लिए चाहिए student हो पढ़ते हो पढ़ा करने है तो बही मैं आपको recommend करना जाता हूँ आपने 16GB RAM के minimum चल जाना उसको upgrade कर लेना आपके लिए ही benefit होने वाला अगर आप कुछ भी पूछना जाते हो comment section में comment कर सकते हैं जा मैंने link वगरा description box में दिया हूँ है अभी आगे बात करते है number two की तो अभी बात करते है number two की ले में मैं बात करूँ Acer Aspire 7 की and मैं बात करूँ Acer Nitro 5 की सबसे पहले में आपको दोनों के बारे में clear कर देता हूँ भी अगर आपको office work के लिए चाहिए अगर आपको gaming design नहीं चाहिए तो Acer Aspire 7 आपके लिए perfect deal हो सकता है बट अगर आपको gaming design चाहिए अगर आपको gaming design से matter कु अगर आपको बता दिया अब ही बात करता है इस चीज को आप दियान में रखना पर सैसर की बातों को i5 9th generation के साथ मिलता है आपको 8GB RAM मिल जाती है अपको 32GB तक प्लस आपको 5GB SSD देखने को मिल जाती ग्राफिक कार की बातों को GTX 1650 4GB मिल जाता है उप्रेणी देखने को मिल जाती है प्लस आपको fingerprint वगार भी देखने को मिलेगा बैटरी की बात करूं आपको 7 hours का battery backup प्रवाइड कर देता है IPS पैनल डिस्प्ले मिल जाती है जो की 16 रिफ्रेश्चेट के साथ आती है आप वरसासर की बात करूं इसमें भी आपको AMD Ryzen 5 देखने को मिलेगा 3500HS के साथ ठीक है storage की बातों को 8GB RAM मिल जाती है अपको 32GB तक कर सकते हो प्लस आपको 5GB SSD देखने को मिल जाती ग्राफिक कार की बातों को GTX 16504GB मिल जाएगा उपरेणी से की बातों को Windows 10 मिल जाती है आप बैंटरी की बात करूं आपको 6 hours का बैंटरी बैकप परवाइड कर देता है प्राइस की बात करूं आपको 57000 के बज़ट में इस से नीट्रो फार्ट देखने को मिल जाएगा तो यहार मैंने आप आपको दोनों ही laptop के बता दिये मुझे पता है मैंने जो आपको laptop बताए उनका प्राइस जो है वो 50,000 से अपर चला जाता है तो यह अगर आप एक्स्टा पी कर सकते हो तो मैं आपको कहना चाता हूं आपके लिए यह दोनों laptop बहुत तगड़े होने वाले अगर आप एक्स् अगर आपका बज़ेट तीस अजार होता तो मैं आपको लिनोवो लैप्टाप के और जाने को कहा है था विकॉज उतने प्राइज में लिनोवो बहुत तगड़ा कर रहा है लेकिन अगर आपका बज़ेट फॉर फॉर लैप्टाप बहुत जादा तगड़े है तो यह अभ जो मैंने आपको लैप्टाप बता है वो बहुत अगड़े होने वाले तो यार अभी मेरी वीडियो यहीं पर हो जाती है खत्म अगर आपको मेरी पेच्छे लगी यार वीडियो को लाइक करदना कमेंट करदना शेर करदना दोस्तों के भी दोस्तों को बेदना उनको भी कह आपको गदे सब्सक्राब वीडियो को गड़े लाइक एंड इस्नाग्राइम पीगोले फॉलो लिंक अब गड़ा है ये आपको डिस्क्रेप्टिन बॉक्स में देखने को मिल जागा उसको चाट को लना मिलते नाक्स्ट वीडियो में ने वीडियो को साथ तेंक यू